ये बात हर कोई जानता है कि राहुल गांधी भारत न्याय जोड़ो यात्रा पर निकल चुके हैं। तमाम शहर वो लगातार जा रखे हैं, उनकी तमाम फोटोज निकल कर सामने आ रखी है। अभी यूपी जो है फिलहाल राहुल गांधी पहुंचे, जहां कुछ दिनों पहले हमने देखा भी कि अखिलेश यादव के साथ उनकी फोटोज सामने आई थी। लेकिन इन सब के बीच में राहुल गांधी की तरफ से एक ऐसा बयान bharat jodo nyay yatra के दौरान दिया गया जो लोकसभा चुनावों से पहले उनको कहीं ना कहीं मुश्किलों में फंसा सकता है और ऐसा भी हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी जो है इस बयान को लेकर अब उनके ऊपर जमकर हमला करे। सबसे पहले मैं आपको बयान बता देती हूँ। देखिए, एएमयू पहुंचे थे राहुल गांधी, वहां एक लड़की ने उनसे पूछा, एक छात्रा ने उनसे पूछा कि हिजाब को लेकर राहुल गांधी का स्टैंड क्या है, अगर वो प्रधानमंत्री बन जाते हैं तो हिजाब को लेकर वो क्या कहेंगे या क्या करेंगे। राहुल गांधी ने इसका जवाब दिया कि देखिए, मैं, मैं जानता हूं और मैं समझता हूं कि महिलाएं जो चाहती हैं वो पहन सकती हैं। सबसे पहली बात है कि आप उन्हें रोक नहीं सकते हैं कि आप ये पहनिए ये मत पहनिए, और महिलाएं जो पहनना चाहती हैं, जो खुद का उन्हें पसंद है वो वो पहन सकती है और हमें उसकी इज्जत करनी चाहिए। ये हिजाब को लेकर राहुल गांधी की तरफ से कहा गया। आपको थोड़ा सा इतिहास में ले जाते हैं। 2022 की वो घटना याद कीजिए, कर्नाटक का वो उडुपी इलाका जहां से हिजाब को लेकर इस पूरे बवाल की शुरुआत हुई थी और हमने देखा था कि आखिर कर्नाटक का उडुपी इलाका जो है वो किस तरीके से जल रहा था। दरअसल इस विवाद की शुरुआत कहां से हुई थी हिजाब की, मैं सबसे पहले आपको ये बता देती हूँ। कुछ महिलाएं, कुछ छात्राएं थी जो एक कॉलेज पहुंचती हैं। उडुपी का ये कॉलेज सरकारी कॉलेज था। 5 से 7 ये छात्राएं थी जिन्हें कॉलेज के अंदर एंट्री करने से रोक दिया। क्यों? क्योंकि उन्होंने हिजाब पहना हुआ था। बस फिर क्या था, ये पूरा मामला जो है वो काफी बढ़ गया। बढ़ते बढ़ते ये पूरा मामला हाईकोर्ट तक जा पहुंचा। हालांकि हाईकोर्ट ने साफ तौर पर जो है ये कहा कि देखिए, आ, कोई भी स्कूल जो है या कोई भी कॉलेज जो है उनको इस बात का पूरा अधिकार है कि वो यूनिफॉर्म डिसाइड कर सकते हैं। और अगर हिजाब को लेकर बात है तो देखिए, हिजाब जो है वो धार्मिक अनिवार्यता नहीं है, तो ऐसे में ये नहीं कहा जा सकता कि आप जो है स्कूल या कॉलेज में जो है वो आप हिजाब पहन कर जाए। हालांकि इस आदेश के बाद भी जो है वो खूब बवाल हुआ, क्योंकि उस वक्त भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी। भारतीय जनता पार्टी ने साफ तौर पर क्लियर कट कहा था कि भाई हम नहीं चाहते हैं कि किसी भी तरीके से भेदभाव जो है वो बच्चों के साथ हो। आप ड्रेस देखकर जो है ये डिसाइड नहीं कर सकते कि आखिर ये बच्चा हिंदू है या ये बच्चा मुस्लिम है, और इसीलिए हम चाहते हैं कि सभी के लिए सेम ड्रेस कोड हो, जो हर स्कूल में होता भी। आमतौर पर हम भी जब स्कूल जाते थे तो सेम ड्रेस कोड होता था। ड्रेस कोड में ये पता नहीं चलता था कि आखिर ये बच्चा हिंदू है, मुस्लिम है, क्रिश्चियन है या ईसाई है। लेकिन इन सब के बीच में ये मामला लगातार बढ़ता चला गया। अब वहां पर जब महिलाओं ने हिजाब पहनना शुरू किया तो उसके बदले में जो हिंदू छात्र वहां पर पढ़ते थे, जो लड़के वहां पर पढ़ते थे, उन्होंने गले में भगवा रंग का गमछा पहनना शुरू कर दिया। बस फिर क्या था, स्थिति तो बहुत ज्यादा बिगड़ गई। यहां तक कि लॉ एंड ऑर्डर वहां पर इतना ज्यादा बिगड़ गया कि टीयर गैस का इस्तेमाल करना पड़ा, आंसू गैस के गोले जो है वो पुलिस को दागने पड़े। उस वक्त वो हर किसी ने वो बवाल देखा था, कुछ छात्राओं के साथ वहां पर बदसलूकी भी हुई, जिसको लेकर ये पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। अब सुप्रीम कोर्ट में 3 जजों की बेंच इस पूरे मामले पर सुनवाई कर रही थी, लेकिन 2 ऐसे जज थे जिनके बीच में इस मामले को लेकर मतभेद था, यानी कि सेम डिसीजन नहीं हो पा रहा था। जिसके बाद अब ये पूरा मामला जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के पास जा चुका है और उनकी तरफ से जो है आने वाले समय में कोई ना कोई बड़ा फैसला लिया जा सकता है, उसके लिए थोड़ा इंतजार करना होगा। लेकिन आप ये समझिए कि कर्नाटक से विवाद शुरू हुआ था, और अब जो है इस पूरे मामले में क्या हुआ कि जैसे ही कर्नाटक के अंदर इलेक्शन हुए, congress की सरकार जीत गई। अब congress की सरकार जब जीती तो वहां के शिक्षा मंत्री ने कुछ दिनों पहले इस बात का ऐलान कर दिया कि देखिए हम ये हिजाब बैन जो था इसको वापस ले रहे हैं, यानी कि कोई भी महिला, कोई भी लड़की जो कुछ भी पहनना चाहती है स्कूल, कॉलेज, यहाँ तक एग्जामिनेशन हॉल में वो पहन सकती है। यानी कि congress जो है शुरू से लगातार ये बात कह रही थी कि देखिए हम किसी को भी लेकर जो है ये नहीं कह सकते कि आप स्कूल में ये पहनिए, आप स्कूल में ये मत पहनिए, हिजाब पहनिए या हिजाब नहीं पहनिए। और उसी को कोट करते हुए जब राहुल गांधी से एएमयू में पूछा गया तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि देखिए हिजाब पहनना या ना पहनना एक लड़की की जो है वो सोच के ऊपर डिपेंड करता है, वो लड़की की पसंद, अगर वो पहनना चाहती है तो सही, नहीं पहनना चाहती है तो वो भी सही, लेकिन उसको जोर जबरदस्ती नहीं पहनाया जा सकता है या जोर जबरदस्ती नहीं उठाया जा सकता है।